आज का हमारा प्रक्राण है अब एकस पे मल्टिफिकेशन करना मल्टिफिकेशन के मुखेता टीन पार्ट्स होते हैं मल्टिफिकेशन के कुश्चन को लिखने के लिए मल्टिफिकेशन के कुश्चन को लिखने के लिए मल्टिफिकेशन होता है उसे हम राट साइड में और जो मल्टिफिकेशन होता है उसे लेफ्ट साइड में लिखते हैं खीक है अब एकस में multiplier को decide करने के लिए हम क्या करते हैं जो multiplicand और multiplier में total numbers होते हैं उन numbers plus one cell extra से हम multiplicand को लिखना start करते हैं example 12 multiply by 6 12 multiply by 6 तो अगर हम देखें तो 12 6 means 12 में 2 numbers और 6 में 1 3 आएगा plus one extra cell हम करते हैं छोड़ते हैं तो हमें क्या करना है one two three four four cell से हमें जो multiplicand है उसे लिखना है means 12 तो ones की value जो ones है उसकी value two है और tens की value क्या है one है 12 और multi जो हमें multiply करना है किस से करना है six इसे हम right side के sorry left side के first wire पे लिख देते हैं six then क्या करना है six की series two time करनी है then six की series one time करनी है six की series जब two time करते है तो six two जा 12 12 को right side के second और first wire का use करते हुए हम लिखते हैं 12 six two जा 12 one and first cell पे हो जाएगा two then क्या करते हैं जो two है मल्टि पेकन का इसे यहां से clear कर देते हैं जो cell space होगा उसी cell पे हमें right side की fingers को stand कर लेना है चुकि next जो product number आएगा उसे उसी cell से लिखना है start करना है six की series one time करेंगे six बंजा six होगा six बंजा six जब अब एकस पे single numbers आता है तो single numbers को लिखने के लिए हम उसके left side में zero count करते हैं तो हम यहां क्या करेंगे six बंजा six करेंगे तो zero six यहां right side के second wire पे जहां पे already one लिखा है वहां पर मैं six numbers लिख दूँगा five one six then क्या करना है right side के जो आपका multiple number है one इसे यहां से clear कर देना है right side के बाद left side के multiplier number जो आपका six है इसे यहां से clear कर देना है then आपको अब एकस पे answer के रूप में 77 product आपको प्राप्त होता है thank you